Hello everyone, welcome you all to the CHEM CONCEPTS YouTube channel, जहां पर हम पढ़ रहे हैं Spectroscopy. जी हाँ, लास्ट क्लास में बच्चों मैंने आपको पढ़ाया था क्लासिफिकेशन ऑफ बैंड स्पेक्ट्रम। कितने टाइप का होता है? थ्री टाइप्स का, रोटेशनल स्पेक्ट्रम, रोटेशनल वाइब्रेशनल और इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक new topic, that is Degrees of Freedom. Important topic है ये, क्योंकि यहाँ से Competition exam में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। Degrees of Freedom कैलकुलेट करने का क्वेश्चन आ जाता है। तो लास्ट में मैं आपको कुछ फॉर्मूलाज बताऊंगी, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी हम लोग सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं Degrees of Freedom का मतलब क्या है। देखो, किसी भी पार्टिकल की स्पेस के अंदर पोजीशन को डिफाइन करने के लिए कितने मिनिमम कोऑर्डिनेट्स रिक्वायर्ड होते हैं वो कहलाता है उसकी Degrees of Freedom. क्या मतलब है इसका? The number of degrees of freedom of a particle is defined as the total number of coordinates required to describe the position of particle in the space. कि वो जो स्पेस में पार्टिकल है उसकी क्या पोजीशन है, उसके लिए कितने कोऑर्डिनेट्स हमें चाहिए, that is Degrees of Freedom. समझते हैं इसको एक एग्जाम्पल से। मान लीजिए कोई पार्टिकल है, वो एक स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है। ये रहा हमारे पास में एक पार्टिकल जो स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है, तो मतलब ये एक ही एक्सिस पे प्रेजेंट है, दैट इज एक्स एक्सिस। तो यहाँ पर हमें इसकी पोजीशन को डिफाइन करने के लिए एक ही कोऑर्डिनेट रिक्वायर्ड होगा, तो इसकी Degrees of Freedom कितनी हो गई, वन हो गई। इसका एग्जाम्पल क्या है, पेंडुलम। पेंडुलम जो मूव करता है वो एक ही एक्सिस में मूव करता है, वहां पर Degrees of Freedom कितना हो जाएगा, वन। इसी तरीके से मान लो कोई पार्टिकल है वो एक प्लेन में मूव कर रहा है, तो प्लेन का मतलब क्या हो गया, ये एक्स वाई प्लेन है, ये रहा हमारा पार्टिकल। तो इसकी पोजीशन को डिफाइन करने के लिए मुझे एक्स कोऑर्डिनेट की रिक्वायरमेंट भी होगी और वाई कोऑर्डिनेट की रिक्वायरमेंट भी होगी। इसका मतलब यहाँ पर Degrees of Freedom कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। दो कोऑर्डिनेट चाहिए तो डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना हो गया, टू हो गया। जैसे कि कोई चींटी है वो दीवार पर चल रही है, आंट है, अगर वो वॉल पर चल रही है तो वहां पर उसकी पोजीशन को डिफाइन करने के लिए हमें दो कोऑर्डिनेट चाहिए, तो Degrees of Freedom कितना हो गया, टू हो गया। इसी तरीके से अगर कोई पार्टिकल मूव कर रहा है स्पेस के अंदर, जैसे कि मान लीजिए बर्ड है वो फ्लाई कर रही है, तो उसकी पोजीशन को डिफाइन करने के लिए मुझे थ्री कोऑर्डिनेट्स रिक्वायर्ड होंगे, एक्स, वाई और जेड। तो यहाँ पर Degrees of Freedom कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। इसी तरीके से जो एटम्स होते हैं मॉलिक्यूल के अंदर, ईच एटम की पोजीशन को डिफाइन करने के लिए हमें थ्री कोऑर्डिनेट्स रिक्वायर्ड होते हैं। तो अगर एक एटम के लिए थ्री कोऑर्डिनेट चाहिए तो Degrees of Freedom कितना हो गया, थ्री हो गया। और मान लो मेरे पास मॉलिक्यूल के अंदर एन एटम प्रेजेंट है, तो Degrees of Freedom कितना हो जाएगा, three multiply by N, that is three N.
तो ये होता है three n total degrees of freedom किसी मॉलिक्यूल में अगर एन एटम प्रेजेंट है तो। और ये बेसिकली थ्री एन जो है वो किस वजह से होता है? ट्रांसलेशनल, रोटेशनल और वाइब्रेशनल मोशन की वजह से। जो काइनेटिक एनर्जी हम लोग पढ़ के आए हैं वहाँ पर हमने देखा था ट्रांसलेशन मोशन, इसकी वजह से इसको डिफाइन करने के लिए जो कोऑर्डिनेट्स रिक्वायर्ड होते हैं वो कहलाते हैं translational degree of freedom. Rotational motion को डिफाइन करने के लिए जो कोऑर्डिनेट्स हमें रिक्वायर्ड होते हैं वो कहलाते हैं रोटेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम। इसी तरीके से वाइब्रेशनल मोशन को डिफाइन करने के लिए जो कोऑर्डिनेट्स रिक्वायर्ड होते हैं वो कहलाते हैं वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम। और अगर हम इन तीनों को ऐड कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा? टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम, और वो कितना है? थ्री एन है। तो ये फॉर्मूला आपको लर्न होना चाहिए, ये फॉर्मूला एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। यहाँ इस फॉर्मूले के अंदर हम वन बाय वन करके समझेंगे कि कैसे कैलकुलेट किया जाता है इन तीनों Degrees of Freedom को, जिससे कि हम क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर सकें। तो सबसे पहले बात करते हैं ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम की। देखो ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम किस वजह से हो रहा है? ट्रांसलेशन मोशन, जो गैसियस मॉलिक्यूल हैं वो हमें पता है स्पेस के अंदर फ्रीली मूव कर सकते हैं। तो अगर हमें एटम के मोशन की बात करनी है, ट्रांसलेशनल मोशन का पता लगाना है, तो एटम अकेला तो मूव करेगा नहीं, पूरा मॉलिक्यूल मूव करेगा। तो ये जो ट्रांसलेशन मोशन होता है ये किस वजह से होता है? Due to the change in centre of gravity of a molecule. Centre of gravity का मतलब क्या है? ये जो सेंटर पॉइंट होता है मॉलिक्यूल के अंदर जहां पर मास कांस्टेंट हो उसे कहते हैं सेंटर ऑफ ग्रेविटी। अगर मान लो मैं इस मॉलिक्यूल को यहाँ से पकड़ूं, इस मार्कर को, तो ये देखो ये क्या है, कांस्टेंट नहीं है, ये इधर मूव कर रहा है। अगर मैं यहाँ से पकड़ूं तो इधर जा रहा है। तो कहाँ है कांस्टेंट? इस पॉइंट पर। तो ये है इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी पॉइंट। जैसे हम लोग बैलेंस मशीन देखते हैं, बैलेंस मशीन में जो सेंटर पॉइंट होता है और वहां पर हम जब पकड़ते हैं तो हमारा मास क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो ये बेसिकली अगर चेंज हो रहा है, सेंटर ऑफ मास में अगर चेंज देखने को मिल रहा है तो वहां पर ट्रांसलेशन मोशन देखने को मिलता है। और इसे डिफाइन करने के लिए जितने कोऑर्डिनेट्स रिक्वायर्ड होते हैं वो कहलाते हैं ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम। तो हमारा ये देखो, हमारे पास में कोई डायटोमिक मॉलिक्यूल प्रेजेंट है, ये क्या हो सकता है, ये ट्रांसलेशन कर सकता है एक्स एक्सिस के अलोंग, वाई एक्सिस के अलोंग और जेड एक्सिस के अलोंग। तो इसका मतलब एक मॉलिक्यूल के अगर हमें ट्रांसलेशन मोशन को डिफाइन करना है तो हमें थ्री कोऑर्डिनेट्स रिक्वायर्ड होंगे ही होंगे, चाहे मॉलिक्यूल मोनोएटॉमिक हो, डायएटॉमिक हो या पॉलीएटॉमिक हो, कैसा भी मॉलिक्यूल आप ले लीजिए। तो जब हमें थ्री कोऑर्डिनेट चाहिए तो हमेशा किसी भी मॉलिक्यूल के लिए ट्रांसलेशन डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होता है, थ्री होता है, कैसा भी मॉलिक्यूल हो, ये हमेशा ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है। कई बार क्वेश्चन ऐसे ही दे देते हैं, कोई भी मॉलिक्यूल दे दिया और पूछ लेते हैं कैलकुलेट करो ट्रांसलेशन डिग्री ऑफ फ्रीडम, और हम लोग क्या करते हैं, कैलकुलेशन करने बैठ जाते हैं, जबकि आंसर क्या होगा उसका, थ्री होगा, डायरेक्ट टिक करके आना है।
यहाँ तक की बात समझ में आई। अब हम देखते हैं, देखो हमने जो फॉर्मूला पढ़ा था कि थ्री एन इक्वल टू होता है translational degree of freedom, rotational और वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम। तो ट्रांसलेशनल कितना था? थ्री था। अगर मैं इसको माइनस कर दूं, यानी थ्री एन में से थ्री अगर मैं माइनस कर दूं तो मेरे पास क्या बच जाएगा? रोटेशनल और वाइब्रेशनल Degrees of Freedom. ठीक है, तो ये अगेन हमारे पास में एक फॉर्मूला आ गया। अब हम कैलकुलेट करेंगे रोटेशनल Degrees of Freedom. पहले समझते हैं कि ये होती क्या है। भैया रोटेशनल मोशन होगा, रोटेशन होगा मॉलिक्यूल के अंदर, तो कितने यूनिक वे से कोई मॉलिक्यूल रोटेट हो सकता है स्पेस के अंदर अबाउट इस सेंटर ऑफ मास, कि उसका ओरिएंटेशन चेंज हो जाए। इंपॉर्टेंट क्या है? मॉलिक्यूल का ओरिएंटेशन चेंज होना चाहिए। ठीक है, तो वो कहलाता है उसका रोटेशनल Degrees of Freedom. मान लो मेरे पास कोई मोनोएटॉमिक मॉलिक्यूल है, भाई सेंटर ऑफ मास तो यहीं पर है, इस एटम पर ही है, आप इसको कैसे भी रोटेट कर लो, किसी भी एक्सिस से रोटेट कर लो, किसी भी कोऑर्डिनेट से, वहां पर कोई ओरिएंटेशन में चेंज नहीं होगा। इसका मतलब मोनोएटॉमिक गैसियस मॉलिक्यूल के लिए रोटेशनल Degrees of Freedom हमेशा जीरो होता है। अगर मैं बात करूं डायएटॉमिक, डायएटॉमिक का मतलब जैसे हाइड्रोजन है, या पॉलीएटॉमिक लीनियर मॉलिक्यूल जैसे सी ओ टू, भैया पॉलीएटॉमिक है लेकिन हमें पता है ये कैसा होता है, लीनियर होता है। तो अगर मैं एग्जांपल लूँ इसका, मान लो ये हाइड्रोजन है हमारे पास में, एक एच यहाँ पर है और एक एच यहाँ पर है, और ये वाई एक्सिस के अलोंग प्रेजेंट है। तो वाई एक्सिस से अगर मैं इसको रोटेट करवाऊंगी, क्या ओरिएंटेशन चेंज हो रहा है? नहीं हो रहा। तो इसका मतलब यहाँ पर कोई Degree of Freedom नहीं है। लेकिन अगर मैं इसको जेड एक्सिस के अलोंग रोटेट करवाती हूँ तो देखो ये ओरिएंटेशन चेंज हो रहा है। इसी तरीके से मैं अगर इसको एक्स एक्सिस के अलोंग रोटेट करवाती हूँ तो भी ओरिएंटेशन चेंज होता है। तो यहाँ पर डायएटॉमिक या पॉलीएटॉमिक लीनियर मॉलिक्यूल के लिए दो कोऑर्डिनेट्स रिक्वायर्ड हैं हमें, देखो तो इसका मतलब Degrees of Freedom कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। रोटेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना हो गया यहाँ पर, टू हो गया। इसी तरीके से अगर मेरे पास में polyatomic non linear molecule present है जैसे कि एच टू ओ, एच टू ओ में यहाँ पे देखो ये रहा ऑक्सीजन, दो हाइड्रोजन, तीनों एक्सिस के अलोंग रोटेशन पॉसिबल है। तो इसका मतलब यहाँ पर Degrees of Freedom कितना हो गया, थ्री हो गया। वापस समझो इसको, पॉलीएटॉमिक नॉन लीनियर मॉलिक्यूल में रोटेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है थ्री। अगर लीनियर मॉलिक्यूल है या डायटोमिक मॉलिक्यूल है, Degrees of Freedom कितना हो जाएगा, टू। और अगर हमारे पास में मोनोएटॉमिक मॉलिक्यूल है तो वहां पे रोटेशन डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होता है, जीरो होता है। तो यहाँ तक हमने समझ लिया ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम और रोटेशनल Degrees of Freedom. अब बचा हमारे पास में last, that is vibrational Degrees of Freedom. Molecule के अंदर वाइब्रेशन होते हैं, वाइब्रेशन मोशन होता है, ठीक है, तो उसकी वजह से उसको डिफाइन करने के लिए कितने कोऑर्डिनेट रिक्वायर्ड है, that is vibration degree of freedom. तो यानी it is determined by examine the number of unique ways The atom within the molecule may move relative to one another, कि जो हमारे मॉलिक्यूल है उसमें जो एटम प्रेजेंट है उनका मूवमेंट कैसा हो रहा है, एक दूसरे के रिलेशन में, एक दूसरे के रेस्पेक्ट में, ठीक है। तो वो कहलाता है vibrational Degrees of Freedom. Again monoatomic gaseous molecule है, एक ही एटम है, किसी के रिलेशन में वो मूव नहीं करेगा, तो यहाँ पर वाइब्रेशनल Degrees of Freedom कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अगर मान लो मेरे पास में डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल है तो देखो वाइब्रेशन मोशन कहाँ हो रहा है, अलॉन्ग द मॉलिक्यूलर एक्सिस, तो यहाँ पर वाइब्रेशनल Degrees of Freedom कितना होगा, वन होगा, डाई एटॉमिक के लिए वन होता है। अगर मान लो मेरे पास में पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल है लेकिन वो लीनियर है, जैसे CO2 हमने देखा था, ये रहा कार्बन, ये ऑक्सीजन, यहाँ ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन क्या हो सकता है, स्ट्रेच कर सकता है। एक ही ऑक्सीजन अगर स्ट्रेच कर रहा है तो यहाँ पर स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन मोड देखने को मिल रहा है, ठीक है। और अगर मान लो दोनों ऑक्सीजन एक साथ स्ट्रेच कर रहे हैं तो ये कैसा होता है, सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन। अगर एक ही वाइब्रेट हो रहा है, एक ही बाहर निकल रहा है, एक ही स्ट्रेच हो रहा है, तो वो कैसा होता है, एसिमेट्रिक स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन। तो स्ट्रेचिंग क्या है, बॉन्ड लेंथ में चेंज हो रहा है। अगर मान लो मेरे पास में पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल है लेकिन वो नॉन लीनियर है, तो क्या हो सकता है, उसके अंदर बॉन्ड एंगल में चेंज हो सकता है। और बॉन्ड एंगल में चेंज दो तरीके से हो सकता है, इन द प्लेन और आउट ऑफ द प्लेन, जिसे हम कहते हैं बेंडिंग, ठीक है। तो वाइब्रेशनल मोड जो है वो दो तरीके से हो सकते हैं, बॉन्ड लेंथ में चेंज और बॉन्ड एंगल में चेंज। तो ये जो बेंडिंग होती है, ये bending in the plane, scissoring जिसे आप कहते हो, या रॉकिंग, या फिर क्या हो सकता है आउट ऑफ द प्लेन जिसे आप कहते हो वैगिंग, जिसे आप झूला झूलते हो, या फिर ट्विस्टिंग। ये फोर टाइप्स की होती है, राइट। उन्हें हमें ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, हम यहाँ पर डायरेक्ट फॉर्मूला निकालेंगे। तो हमें केवल इतना समझना है कि ये सारे कैसे होते हैं, वाइब्रेशनल मोड होते हैं, वाइब्रेशनल मोशन होते हैं, जिनको डिफाइन करने के लिए कितने कोऑर्डिनेट्स रिक्वायर्ड हैं वो कहलाते हैं वाइब्रेशनल Degrees of Freedom. तो कैसे कैलकुलेट करेंगे इसे, इंपॉर्टेंट तो यही है, हमें तो क्वेश्चन सॉल्व करना है, तो कैसे हम सॉल्व करेंगे। तो देखो अभी तक हमने क्या-क्या देखा, हमने समझा TranslationalDegreeoffreedom, चाहे मोनोएटॉमिक मॉलिक्यूल हो, चाहे लीनियर मॉलिक्यूल हो या नॉन लीनियर पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल हो, हमेशा कितना होगा, थ्री होगा। ये देखा था अभी तक। इसके अलावा मान लो मेरे पास में मोनोएटॉमिक मॉलिक्यूल है, रोटेशनल Degrees of Freedom कितना था, जीरो था, क्योंकि उसमें रोटेशन ओरिएंटेशन में चेंज नहीं हो रहा। लीनियर या डायटोमिक मॉलिक्यूल के लिए रोटेशनल Degreeoffreedom टू और नॉन लीनियर के लिए थ्री। और टोटल Degreeoffreedom हमने कितना देखा था, थ्री एन देखा था, सबसे स्टार्टिंग में देखा था three N total Degreeoffreedom. तो क्योंकि मोनोएटॉमिक में एन की वैल्यू वन होती है तो ये थ्री एन अगर आप यहाँ वन रखोगे तो कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा।
ठीक है, इसी तरीके से अगर मैं बात करूं पॉलीएटॉमिक लीनियर मॉलिक्यूल के लिए, तो देखो ये ट्रांसलेशनल प्लस रोटेशनल कितना हो गया, थ्री प्लस टू फाइव हो गया, और टोटल है हमारे पास में थ्री एन। तो टोटल में से मैं अगर इनको माइनस कर दूंगी, सब्ट्रैक्ट कर दूंगी, तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, vibrational Degreeoffreedom, that is three N minus five. इसी तरीके से नॉन लीनियर के लिए ट्रांसलेशनल है थ्री, रोटेशनल है थ्री, दोनों को ऐड कर दो कितना हो गया सिक्स, और टोटल में से इसको माइनस कर दो तो क्या आ जाएगा हमारे पास में vibrational Degreeoffreedom for non linear molecules, that is three N minus six. तो बेसिकली आपको ये टेबल लर्न रखनी है। अगर आपको ये टेबल लर्न है तो आप कोई भी क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर सकते हो। वापस से एक बार इसको समझ लेना, दो फॉर्मूला यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, बाकी तो सब आप कैलकुलेट कर ही लोगे। Three N minus five for linear molecules या डायटोमिक मॉलिक्यूल्स, और नॉन लीनियर पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए होता है थ्री एन माइनस सिक्स। ठीक है, तो इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस मैं आपको करवाऊंगी लेकिन नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो इससे पहले के जितने भी वीडियोस हैं वो आप कंटिन्यूएशन में देखिएगा, तभी आपको टॉपिक समझ में आएगा। इसमें आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much.